दोस्तों, इलेक्ट्रिक मोटर कोई भी हो, जो बिजली से चलने वाली मोटरें होती हैं, चाहे वो मोनोब्लॉक पंप है, चाहे वो चक्की की मोटर है, चाहे सीलिंग फ़ैन है, चाहे आपका फराटा है या चाहे आपका एग्जॉस्ट फ़ैन है, अगर उसकी मोटर के अंदर पानी चला गया तो वह मोटर चलेगी नहीं, बल्कि वह शॉर्ट मार करके ख़राब हो जाएगी। और कई लोग सोचते हैं कि उसको हम अगर हम सुखा दें तो सुखाने के बाद में वह मोटर हम जब चलाएंगे तो चलने लग जाएगी। अगर आपकी किसी भी मोटर के अंदर पानी चला जाए तो उसको आप चला सकते हैं। कैसे चला सकते हैं, कैसे आपको चलाना चाहिए, किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए और मोटर के अंदर पानी जाता कैसे है। स्पेशली आज मैं मोनोब्लॉक पंप के बारे में आपको बताने वाला हूं कि मोनोब्लॉक पंप के अंदर पानी कैसे जाता है और आपको अगर इसको चलाना है, क्योंकि मोनोब्लॉक पंप ही ऐसा है क्योंकि पानी उठाता है, पानी के अंदर ही ये रहता है, इसलिए इसके अंदर ज़्यादा चांस है पानी जाने के हैं। बाकी अगर सीलिंग फैन के अंदर पानी जाता है तो उसके अंदर ये होता है कि भाई छत टपक रही है, या तो फराटा पंखा है वो बाहर रहते रहते भीग गया है, या आपकी जो कि एग्जॉस्ट फैन है जंगले से आपके पानी आकर के आपके जो पंखे के अंदर एग्जॉस्ट के अंदर उसके अंदर पानी चला गया है, जिसकी वजह से उसको आपको प्रॉब्लम आ गई है। ठीक है, तो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हमारे मोनोब्लॉक पंप के अंदर होती है और इसी के बारे में आज कंप्लीट सोल्यूशन मैं आपको देने वाला हूँ कि अगर मोनोब्लॉक पंप के अंदर पानी चला जाए तो आपको उसका सोल्यूशन कैसे करना चाहिए, कैसे आप कर सकते हैं और किस हद तक कर सकते हैं, कितने परसेंट चांस है कि वह मोटर आपकी चलेगी हैं या कितने परसेंट चांस है कि वो मोटर आपकी नहीं चलेगी। और साथ ही इस वीडियो के अंदर आपको इस मोटर का जेन्युइन डाटा भी मिलेगा जो कि कभी नहीं फूकेगा अगर आपकी मोटर कभी जाम नहीं होगी और उसके अंदर पानी नहीं जाएगा। तो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे चैनल SE solution पर। अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो लास्ट में जाकर आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, क्यों? क्योंकि जब तक आप पूरी वीडियो देखते नहीं है तब तक लाइक करना बनता नहीं है, क्योंकि जानकारी ही नहीं मिली तो लाइक किस बात का करें भाई। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये है मोटर, देख सकते हैं इसके अंदर जो है कि पानी है। ठीक है, अभी ये नीचे मैंने झुका दिया था तो निकल गया था, देख सकते हैं इसमें अभी मैंने खोला है तो ये सारा पानी इस मोटर के अंदर से ही निकला है। देख सकते हैं गंदा भी है, जंग भी लगा हुआ है इसमें है। तो ये मोटर पानी सुखाने के बाद चलेगी कि नहीं चलेगी ये मैं बाद में बताऊंगा आपको, लेकिन पहले ये जान लेते हैं कि आखिर इस मोटर के अंदर पानी कहाँ कहाँ से जाता है और ये पानी इतना ज़्यादा इसके अंदर कैसे गया, चलिए ये जानते हैं। तो दोस्तों इसको मैं आगे करता हूँ थोड़ा सा, देखिए दोस्तों मोटर के अंदर पूरे जब पानी भर जाते हैं तो इसका मतलब ये है कि मोटर कहीं गड्ढे में रखी हुई थी या जहाँ पे मोटर रखी हुई थी वहाँ पे पानी भर गया बहुत ज़्यादा, जिसकी वजह से इसके अंदर इतना ज़्यादा पानी भर गया। क्योंकि आप देखेंगे इसके अंदर पूरी मोटर के अंदर जंग लगा हुआ है, देखिए ऊपर तक इसमें पानी है और ऊपर तक पानी होने की वजह से, ठीक है, यानी कि ये ऊपर तक पूरा मतलब गीला था, ये मोटर के अंदर पानी पूरी तरह से भरा हुआ था। जो मैंने निकाला है ये आधा था यहाँ तक, जो कि यहाँ पे देखिए लीड निकली हुई है, लीड निकलने की जो जगह है तो यहाँ से पानी कम हो गया था, लेकिन ये मोटर आधी भरी हुई थी, आधी बैरिंग जो है हमारी डूबी हुई थी इसकी, ठीक है। तो इसके अंदर ये तो डूबने की वजह से मोटर के अंदर पानी गया है, लेकिन इसके अलावा और कहाँ-कहाँ से इसके अंदर पानी जा सकता है, हैं कैसे आपको अगर अपनी मोटर है आपके घर में मोनोब्लॉक पंप है तो उसकी कैसे आप केयर कर सकते हैं, चलिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए ये जो बॉडी होती है और इसके पीछे जो ये कवर लगाया जाता है यहाँ से, तो इनके पीछे तो कोई चिपकाया ऐसा कोई ग्लू वगैरह नहीं लगाया जाता जिसकी वजह से इसके अंदर पानी ना जाए, ठीक है। तो आपको जैसे कि दो, दो जगह से पानी जाने के ज़्यादा चांस होते हैं, या तो कोई इसके ऊपर से बरसात वगैरह में पानी गिर जाए या कोई मग्गे से अगर कोई काम कर रहे हैं तो वहाँ पे पानी डाल दे तो इसके अंदर पानी जा सकता है। वो पानी जाने का रास्ता दोस्तों बैरिंग के रास्ते भी होता है, जैसे कि ये बैरिंग का हिस्सा है यहाँ से, तो थोड़ा थोड़ा करके यहाँ से भी पानी चला जाता है। और दूसरी कारण ये होता है दोस्तों, जब मोनोब्लॉक पंप की सील लीकेज हो जाती है उसकी वजह से भी मोटर के अंदर पानी जाने लग जाता है। सील लीकेज होती है, वैसे तो पानी कम ही उठाता है, लेकिन जब हमारे पानी का जब प्रेशर पड़ता है तो यहाँ से पानी के निकलते हैं छींटे, पानी के जब छींटे निकलते हैं तो यहाँ से बैरिंग के रास्ते इस मोटर के अंदर पानी चला जाता है अगर आपकी मोटर की सील लीक होगी, ठीक है। और दोस्तों तीसरा कारण है इस मोटर के अंदर पानी जाने का कि मान लीजिए इसके ऊपर आपने पाइप लगा रखा है और वो पाइप यहाँ से लूज है, तो यहाँ से पानी का प्रेशर आप मारेगा ये बाहर की तरफ में, लेकिन बहुत ये तो पाइप लंबा है लेकिन बहुत लोगों का यहाँ पे छोटा होता है, तो यहाँ पे लगा दिया और पाइप लूज है तो यहाँ पे क्या है कि इसके मतलब प्रेशर की वजह से पानी उल्टा आता है, ठीक है, पानी उल्टा आता है, फुहारा इस तरह से मोटर के ऊपर, तो यहाँ जब गिरेगा इस मोटर के ऊपर तो मोटर के अंदर पानी जा सकता है, जिसकी वजह से आपकी मोटर के अंदर पानी जाएगा और मोटर आपकी ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो ये तीन कारण होते हैं। पहला ये कि एक, एक तो ऊपर से जाता है, चाहे वो बरसात से जाए, तो कोई मग्गे से डाल दे या कोई कोई काम हो रहा है बगल में उसकी वजह से छींटे पड़ पड़ के मोटर के अंदर पानी चला जाए। दूसरा कारण होता है कि इसकी अगर सील लीकेज हो जाए तो इसमें पानी जा सकता है मोटर के अंदर। तीसरा कारण होता है दोस्तों कि यहाँ पाइप जो लगी रहती है उसकी वजह से इसके अंदर पानी चला जाता है, ठीक है। तो इसके बचाव के लिए आपको क्या करना चाहिए, देखिए अगर यहाँ से पानी जा रहा है तो इसके ऊपर आप क्लैंप से अच्छे से कस सकते हैं या तार वगैरह से लेकर के बांध दीजिए तो आपकी मोटर के अंदर पानी नहीं जाएगा। और यहाँ से अगर सील लीकेज है अगर है तो इसको आप रोकने के लिए आप कुछ नहीं कर सकते हैं। इसको अगर आपको रोकना है तो आपको इसकी सील लीकेज को ठीक करवाना पड़ेगा, सील चेंज करवाना पड़ेगा दुकानदार से जाकर के। आप खुद कर सकते हैं तो खुद भी कर लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अगर ऊपर से पानी जाता है तो इसके ऊपर आप एक कोई होती है पुरानी गाड़ियों की जो ट्यूब होती है, ट्यूब को फाड़ करके इसके ऊपर ऐसे यहाँ से लेकर यहाँ तक ढक दें तो ऊपर से पानी नहीं जाएगा, चाहे आप बाहर रखें चाहे अंदर रखें, ठीक है। और किसी भी चीज़ से आप इसको ढकिए, लेकिन आपके जो इसके पीछे जो फैन कवर लगा हुआ होता है, फैन कवर के पीछे में ये जो जाली होती है, इस जाली को आपको कभी नहीं ढकना है। अगर इसको आप ढक देंगे तो इसके पीछे दोस्तों एक हवा लगाने के लिए एक पंखा लगा हुआ होता है, देखिए, हाँ, ताकि मोटर ज़्यादा गर्म ना हो, मोटर ज़्यादा दिनों तक इसकी लाइफ रहे। तो इसके अंदर ये इस तरह का एक पंखा लगाया जाता है, जो कि अगर आप इसकी जाली के ऊपर आप कोई पन्नी लगा देंगे या कोई ढक देंगे इसको भी, हैं, और यहाँ पे आकर के वो जाली चिपक जाएगी तो आपकी जो मोटर है वो गर्म हो जाएगी। गर्म होकर के ये फूक भी सकती है, मतलब ओवर हीट हो जाएगी तो ये जल जाएगी मोटर आपकी, ठीक है। तो ये सब का आप अगर ध्यान रखेंगे तो आपकी मोटर की लाइफ ज़्यादा दिनों तक रहेगी। और दोस्तों चौथा जो कारण मैं आपको बताऊं पानी जाने का, जो कि मैंने पहले ही बता दिया कि मोटर गड्ढे में हो या घर के अंदर पानी आ जाए तो आपके मोटर के अंदर पानी जा सकता है। जैसे कि अभी गया हुआ था, ये यहाँ पे जो है कि हमारे जहाँ पे हम लोग रहते हैं तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अभी दो दिन पहले बारिश हुई थी, तो यहाँ पे मतलब सभी के घरों के अंदर पानी गया था। तो अच्छे अच्छे लोगों के घर में भी जहाँ पे मोटर नीचे रखी हुई थी, इस वजह से इसके अंदर पानी चला गया, ठीक है। पूरी मोटर पानी के अंदर डूबी हुई थी। और और ज़्यादातर मोटरें दोस्तों winding इसकी जल्दी से मोटर की फूकती नहीं है, अगर बढ़िया वाइंडर ने winding किया है तो, क्योंकि मोटर की winding का जो डाटा होता है ये कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और कंपनियाँ इस पर रिसर्च करके इसके अंदर डाटा बनाती हैं कि आपकी मोटर ज़िंदगी भर चलती रहेगी तो भी फूकेगी नहीं, अगर इसके अंदर कोई ओवरलोड ना हो, है, इसके अंदर कोई जो कि जाम ना हो मोटर, इसके अंदर अगर पानी ना जाए तो आपकी मोटर कभी नहीं फूकेगी। लेकिन जब ये थोड़ी थोड़ी गलतियां हमारी होती हैं, हैं तो हमारी मोटरें फूक जाती हैं। आपको मैं एक स्पेशल टिप्स देना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आपका घर रोड के बिल्कुल बराबर है तो अपने मोटर जो आपके घर के अंदर जो मोटर है इस तरह की या फ्रिज है तो उसको थोड़ी सी ऊंचाई पर रखिए, बिल्कुल ज़मीन के ऊपर फर्श के ऊपर ना रखें, जो कि आपकी मोटर ज़्यादा दिनों तक चलेगी। उसके अंदर जैसे मान लीजिए बरसात होता भी है, हैं, रोड पर पानी भर जाए, आपके घर के अंदर पानी घुस जाए तो आपकी मोटर जल्दी से ख़राब नहीं होगी, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं कि आखिर ये मोटर के अंदर पानी गया हुआ है तो ये क्या इसको पानी सुखा दें तो क्या ये चल सकता है या नहीं, ठीक है। तो मैं आपको इसकी दो तीन कंडीशन बता देता हूँ। देखिए पानी जाने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आपकी मोटर के अंदर पानी चला गया और आपको पता चल गया कि मेरी मोटर में पानी चला गया है, ठीक है। तो आप उसको अगर चलाना चाहते हैं, अगर तुरंत आपको पता चल गया तो तुरंत आप मोटर को, जैसे मोबाइल को पहले कहा जाता था कि आप उसको खोल करके उसको आ, मतलब उसे कल पुर्जे अलग अलग कर दीजिए और उसको सुखा दीजिए, तो आप इसी तरह से इस मोटर को भी इसके बैक साइड को, बैक कवर को खोल करके इसकी मोटर को इस तरह से निकाल लीजिए, ठीक है। निकाल करके इसको आप दोनों तरफ से दो दिन तक कम से कम कड़ी धूप के अंदर रखिए, ठीक है। अगर आपकी मोटर की कॉइलें आप देख लीजिए ध्यान से, जैसे कि इसकी आप देखेंगे कि इसकी कॉइल जो है कि जल गई है, ठीक है। यहाँ से एक जो है शॉर्ट मार गया है, तो ये वाली तो नहीं हो सकती है, देख सकते हैं कई सारी तारें इस भी इसकी जली हुई हैं, ठीक है। तो ये वाली तो नहीं पानी में सुखा करके ठीक हो सकती है, लेकिन अगर आपकी कॉइलें जैसे इस तरह से साफ़ हैं, क्योंकि आप तुरंत आपने अगर बंद कर देंगे मोटर को, हैं, पानी जा रही है और तुरंत आपने निकाल करके खोल के डाल दिया, हैं, पानी भर गई कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप दो दिन तक इसको कम से कम कड़ी धूप के अंदर रख देंगे तो आपकी मोटर जो है पूरी तरह से सूख जाएगी और सूखने के बाद में आप इसको दोबारा फिट करेंगे तो आपकी मोटर कुछ दिनों तक चल सकती है, ठीक है। हाँ, उसमें भी आपके अस्सी परसेंट चांस है कि आपकी मोटर चल जाएगी, बीस परसेंट फिर भी आपको शक है। इसको जब तक दो दिन एक आध घंटे चलने के बाद ही मोटर के ऊपर हाथ लगाएं, नहीं तो इसके अंदर करंट भी आ सकता है, क्योंकि जो इसके सलाड पेपर हैं इसके अंदर पानी चला जाता है, वो कितनी ही धूप हो उसमें सुखाया नहीं जा सकता, सूखता नहीं है, ठीक है। तो अगर कॉइलें साफ हैं तो आप मोटर को सुखा करके हैं दोबारा फिट करेंगे तो वो चल सकता है, लेकिन अगर उसकी कॉइलें अगर शॉर्ट हो गई हैं या मोटर के अंदर करंट आ रहा है, आप मोटर के अंदर करंट भी चेक कर लीजिए, अगर हल्का हल्का करंट आ रहा है फिर तो आप अपनी मोटर को दोबारा फिट कर सकते हैं, लेकिन सीरीज में आप चेक कीजिए, अगर सीरीज में चेक करने पे आपकी मोटर के अंदर फुल करंट आ रहा है। इसका मतलब ये होता है कि आपकी जो मोटर की जो अंदर से स्लाट पेपर होते हैं, वो स्लाट पेपर अंदर से जल करके मोटर के साथ, वो स्टैंपिंग के साथ में शॉर्ट हो गए हैं। शॉर्ट होने की वजह से आपकी जो कि मोटर जो कि ये बॉडी करंट मार रही है, फुल करंट आ रहा है, जो कि ये कभी नहीं चलेगा, उसको आपको चलाना भी नहीं चाहिए, नहीं तो किसी को चोट लग सकती है, किसी का एक्सीडेंट हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह की मोटर में दोस्तों आपने जाना कि आपको किस तरह की मोटर के अंदर जो कि पानी चला जाए तो उसको चला सकते हैं, किस तरह की नहीं। और इसी तरह से दोस्तों अगर एग्जॉस्ट फैन या फराटे के अंदर या सीलिंग फैन के अंदर पानी चला जाए तो उसकी मोटरों को भी अगर उसकी कॉइलें वगैरह शॉर्ट नहीं है, उसकी लीड शॉर्ट नहीं है और उसकी winding कहीं से उसके अंदर करंट नहीं आ रहा है, सुखाने के बाद उसको आप एक बार चेक कीजिए, सीरीज में बॉडी शॉर्ट चेक कीजिए कि अगर उसके अंदर करंट नहीं आ रहा तो उसको फिटिंग करके आप उसको चला सकते हैं। उसके कुछ दिनों तक चलेगा, अस्सी परसेंट चांस है कि वो चल जाएगा, बीस परसेंट चांस है कि वो नहीं चल सकता, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे आने वाली आगे और वीडियो के अंदर। अगर जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।